नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel prega hub में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक और जेंडर प्रिडिक्शन का मज़ेदार तरीका सामना लेकर आया हूं। दोस्तों, आप थंबनेल को देखकर समझ ही गए होंगे कि मैं किस तरीके के बारे में बात कर रहा हूं। तो दोस्तों हाँ, आज हम आपको चाय पत्ती से पता लगाएंगे कि गर्भ में जो बच्चा पल रहा है वह एक baby boy है या एक बेबी गर्ल है। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है और इम्पोर्टेंट होने वाली है। वीडियो को ज़रा सा भी स्किप बिल्कुल ना करें, अगर आप स्किप करोगे तो कुछ भी नहीं समझ पाओगे। और दोस्तों, जिन्होंने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे जो हर ज़रूरी वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आप तक मिलेगी सबसे पहले। तो आइए दोस्तों, जान लेते हैं कि आज हम चाय की पत्ती से कैसे पता लगा सकते हैं कि गर्भ में एक बेटा पल रहा है या एक बेटी। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि हमारे चैनल का उद्देश्य किसी भी लड़का या लड़की में भेदभाव करना बिल्कुल नहीं है। वैसे भी आज के ज़माने में लड़का और लड़की दोनों ही एक समान हैं और वह अपने माता-पिता के लिए समान होते हैं। लेकिन जो दोस्तों परिवार वालों की इच्छाएं होती हैं, जैसे कि प्रेगनेंसी में वह जानना चाहते हैं कि उनके घर में जो बच्चा पल रहा है या फिर उनके घर में जो आने वाला बच्चा है वह कौन है, एक baby boy है या एक बेबी गर्ल है। हम इन एकमात्र इच्छाओं को दूर करने के लिए हम ये वीडियो बनाते हैं। जिसको लड़की चाहिए वह लड़की की वीडियो देख सकता है और जिसको पुत्र चाहिए वह पुत्र की वीडियो देख सकता है। हम किसी में भी भेदभाव बिल्कुल नहीं कर रहे हैं। तो दोस्तों, आइए जानते हैं, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं यह तरीका कौन सा है। तो दोस्तों, आपको करना क्या है कि आपको अपने मॉर्निंग का फर्स्ट जो आपका यूरिन होता है, आपका जो फर्स्ट यूरिन होता है मॉर्निंग का, वह आपको एक बाउल में लेना है, यानी कि एक कटोरी में लेना है और उसमें चाय की कुछ पत्तियां मिलानी है। यानी कि जो चाय पत्ती होती है उसको थोड़ा सा उसमें डालना है यूरिन में, बाउल में, और उसको थोड़ी देर चम्मच से घुमा देना है और उसको दस पाँच दस पंद्रह मिनट के लिए थोड़ा साइड में रख दें।
और दोस्तों 10-15 मिनट के बाद आपको देखना है कि अगर उस चाय पत्ती का कलर जो होता है वह चेंज हो जाता है, अगर उस चाय पत्ती का कलर चेंज हो जाता है तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपने एक baby boy को कंसीव किया है। और दोस्तों इसी के विपरीत अगर उस जो यूरिन है उसमें जो चाय पत्ती डली है उसका कलर आपको चेंज दिखाई नहीं देता है तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपने एक बेबी गर्ल को कंसीव किया है। तो दोस्तों इस तरह आप चाय पत्ती से चुटकियों में पता लगा सकते हैं घर बैठे ही कि हमारे घर में जो बच्चा पल रहा है वह एक baby boy है या एक बेबी गर्ल है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आपने यह नुस्खा घर पर किया है और आपके लिए सक्सेसफुल हुआ है तो हमें कमेंट बॉक्स में यस ज़रूर लिखें। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। जब तक के लिए thanks for watching video.